अपना एक घर हो, ये सपना सबका होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि germany में कितने टाइप के घर होते हैं और उनकी क्या प्राइस होती है। और प्राइस सुन के अगर आपको ऐसे हो ले तो नहीं सकते, तो फिर मैं आपको ये भी बताऊंगी साथ में कि उन घरों में अगर आप कुछ टाइम रहना चाहो तो कितना रेंट आपको देना पड़ेगा। स्वागत है आपका flying abroad में। मेरा नाम है शिल्पा, मैं germany में रहती हूँ और मैं यहाँ के बारे में बहुत सारे वीडियोस बनाती हूँ। और आज के वीडियो में जानते हैं germany के घरों के बारे में। तो अब चलते हैं germany के घरों की सैर पे और जानते हैं उनकी प्राइजेस। तो यहाँ पे जैसे देखो प्राइजेस फिक्स तो होती नहीं है, वो डिपेंड करती है बहुत सारे फैक्टर्स पे। जैसे कि आप छोटे शहर में घर ले रहे हो या बड़े शहर में ले रहे हो, फिर बड़े शहर के भी सिटी सेंटर में ले रहे हो कि बाहर की साइड ले रहे हो, कोई गांव में ले रहे हो या फिर एकदम जैसे गांव से भी दूर जाके ले रहे हो। germany में जितने भी सिटीज़ हैं उनमें सबसे ज़्यादा महंगे घर मिलते हैं म्यूनिक में, और उसके बाद में फ्रैंकफर्ट एंड स्टुटगार्ट में भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है। इस चीज़ पे भी डिपेंड करती है कि नया घर है या फिर कोई बहुत पुराना घर है। germany में अभी भी बहुत सारी बिल्डिंग्स ऐसी भी हैं जो वर्ल्ड वॉर के टाइम से चल रही हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं वोनुंग्स की, मतलब अपार्टमेंट्स। जैसे आप मेरे पीछे ये देख रहे हो, ये एक बिल्डिंग है और इसमें बहुत सारे फ्लैट्स बने हुए हैं। तो अगर जैसे बात की जाए कि साइजेस क्या होती है यहाँ पे घरों की, तो ऑफकोर्स 20-30 स्क्वायर मीटर भी हो सकती है, बट जो घरों की साइज़ है वो वेरी करेगी। जैसे 50 स्क्वायर मीटर से लेके 90 स्क्वायर मीटर तक जाना एंड then 120 तक, उसके ऊपर भी जा सकती है, बट ये थोड़ा सा एवरेज नंबर है। तो अगर इन अपार्टमेंट्स की प्राइस की बात की जाए तो जैसे अगर आप छोटा अपार्टमेंट लोगे, बाहर की साइड लोगे, तो वो आपको मिल जाएगा ऑलमोस्ट लाइक 80,000 यूरोस से लेके 1 लाख यूरोस तक, जो कि हो गया इंडिया का 60 लाख से लेके 80 लाख रुपए तक, उतने में भी मिल सकता है आपको germany में घर। और अगर जैसे अपर रेंज में जाओगे तो 5 लाख यूरो तक होते हैं। जैसे 90 स्क्वायर मीटर का ये जो घर आप देख रहे हो, पीछे नई बिल्डिंग बनी हुई है, बालकनीज वगैरह भी हैं, इनमें यूजुअली यही रेंज होती है। और इनका जैसे साइज़ मैं बताऊं तो 90 स्क्वायर मीटर मतलब अपने इंडिया का 1000 स्क्वायर फीट, और फिर इनकी प्राइस हो जाती है 4 करोड़ रुपए के आसपास, 4 से 5 करोड़ रुपए। और फिर अपर लिमिट तो कुछ होती नहीं है। अगर आप बहुत एक्सपेंसिव बिल्डिंग्स में जाओगे, हाई राइज में जाओगे, सिटी सेंटर के अंदर जाओगे, तो वहाँ पे इन्हीं अपार्टमेंट्स की प्राइस हो सकती है समवेयर अराउंड 1 मिलियन से लेके 4 मिलियन तक, मतलब 10-10 करोड़ तक के फ्लैट्स। और अगर आपको ख़रीदना नहीं है तो अब बात करते हैं रेंट्स की। तो जो अपार्टमेंट्स है उनका अगेन रेंट भी हो सकता है 500 यूरोस से लेके 1000, 1200 यूरोस, और फिर अपर लिमिट पे जा सकता है 3000 से लेके 4000 यूरोस। मतलब आपको यहाँ पे अपार्टमेंट मिल जाएगा 35,000 से लेके 1 लाख रुपए महीना और 3 लाख रुपए महीने तक भी। और यहाँ पे आप मेरे पीछे देख सकते हो बहुत सारे घरों के एग्जाम्पल। जैसे यहाँ ऊपर है पेंट हाउस, नीचे है नॉर्मल फ्लैट्स, और फिर अगर आप पीछे देखोगे पूरी की पूरी सोसाइटी बसी हुई है।
राइन हाउसेस की, उनकी बात आगे करते हैं। अब बात करते हैं पेंट हाउसेस की। जैसे आप मेरे पीछे वो बिल्डिंग देख रहे हो, उसका जो टॉप फ्लोर पे जो घर है वो पेंट हाउस होता है। ये आजकल जैसे मोस्टली नई जो बिल्डिंग्स बन रही हैं उनमें आपको ज़्यादा मिलेंगे। और अगर इनकी साइज़ की बात करूँ तो इनकी साइज़ अगेन होती है 80 स्क्वायर मीटर से लेके और 250 स्क्वायर मीटर तक। और इनकी प्राइजेस जो होती हैं वो अगेन पाँच लाख यूरो से लेके एक दो मिलियन तक जा सकती हैं। और जैसे ना यूजुअली क्या होगा, आप जैसे कोई बिल्डिंग में घर लेने जाओगे तो जो उन फ्लैट्स की प्राइजेज होगी उससे थोड़ा आपको ज़्यादा एक्सपेंसिव मिलेगा पेंट हाउस, क्योंकि आपको ऑफकोर्स ऊपर का पूरा फ्लोर मिल रहा है, आपको व्यू अच्छा मिलता है। और अगर बात करें कि पेंट हाउसेस का रेंट क्या होता है, जब हम घर देख रहे थे तो हमने भी देखा था एक पेंट हाउस, उसका रेंट था थर्टीन हंड्रेड यूरोस, लेकिन यूजुअली एवरेज इनकी रेंट्स अगेन ट्वेल्व हंड्रेड यूरोस से लेके थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड यूरोस तक जा सकते हैं। और जैसे ये पेंट हाउस है तो इसका अगर व्यू की बात की जाए तो आप देखो इनको पूरा शहर का मस्त व्यू आता है, रिवर, ब्रिज, पूरी ग्रीनरी सब दिख रहा है। कुछ और कैटेगरीज भी होती है जिसमें एक होता है जैसे डार्क गेशलॉस या फिर जैसे अटीक हाउसेस। तो जैसे germany में आपको पता ही होगा कि फ्लैट रूफ्स वाली बिल्डिंग अभी कुछ सालों में बनने लगी है। पहले जो ये टिल्टेड रूफ वाली घर होते हैं वही बनते थे, तो अपार्टमेंट्स भी वही बनते थे। तो इसमें जो सबसे ऊपर वाला पार्ट होता है वो भी लिविंग एरिया ही होता है, और वहाँ पे जो फ्लैट होता है उसमें of course living space same रहता है, बट जो आपका छत है वो कम हो जाती है, because ऐसे रहेंगी आपकी वो छत की दीवारें, तो you know जो आपके कॉर्नर्स हैं वहाँ पे थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे घुस के जाना पड़ता है, तो उनका रेंट फिर कम होता है। अगर नॉर्मल उसी बिल्डिंग में आप फ्लैट लेने जाओगे रेंट पे तो आपको जैसे अगर थाउजेंड यूरोज़ में मिल रहा है तो सेम अगर डाक का आप घर लोगे तो वो आपको सेवन हंड्रेड सेवन फिफ्टी तक में ही मिल जाएगा, एंड सेम बाइंग प्राइसेस भी थोड़ी सी फिर कम हो सकती हैं। तो जो आप मेरे पीछे देख रहे हो जैसे वो बिल्डिंग एक एग्जांपल है डाक के घर का, जैसे आप उसमें देख सकते हो खिड़कियाँ भी टेढ़ी खुल रही हैं, तो you know बहुत विंडोज़ आपकी ऐसे खुलेंगी तो उसमें आप नीचे सो के और स्लीपिंग अंडर द स्टार्स भी कर सकते हो। एक होता है मेजोनेट बोलते हैं, मतलब ड्यूप्लेक्स हाउसेज। मान लो आपको घर वाली फीलिंग चाहिए, आपको चाहिए सीढ़ियाँ हो, ऊपर कोई रहता है नीचे कोई रहता है, लेकिन घर नहीं लेना, तो फ्लैट में भी वो ऑप्शन होता है। उसका भी अगेन लिविंग स्पेस, रेंट और जो भी मतलब है ना बाइंग प्राइजेस वगैरह होती हैं वो ऑलमोस्ट सेम ही रहेंगे जो उस बिल्डिंग में बाकी और फ्लैट्स वगैरह की रहती हैं। और जो ये अपार्टमेंट बिल्डिंग्स होती है उनको germany में बोला जाता है मेयर फैमिलियन हाउस। और फिर जैसे जो हाई राइज बिल्डिंग्स होती है, जैसे मैंने फ्रैंकफर्ट में जब हम लोग रहते हैं तो अपने बहुत सारे वीडियोज़ में दिखाई है, उनको germany में बोला जाता है हॉक हाउसेस, मतलब हाई राइज बिल्डिंग में घर। फिर एक ऑप्शन होता है वॉन गेमाइनशाफ्ट, मतलब शेयर्ड फ्लैट। तो वो ऑप्शन जैसे अगर आप बैचलर हो या फिर जैसे you know as a student आए हो, नए इमिग्रेंट आए हो, तो उस टाइम पे बहुत सारे लोग वो लेना प्रेफर करते हैं। उसमें आप ऑफकोर्स अपना फ्लैट किसी के साथ में शेयर करते हो एंड उसके रेंट्स ऑफकोर्स कम होंगे, तो उसमें यूजुअली आपको 300 से लेके 700 यूरोस तक में रेंट मिल जाएगा। तो आपको फ्लैट्स के बारे में जान लिया आपने, लेकिन अब आपको इंटरेस्ट नहीं अगर फ्लैट्स में रहने में, आपको अपना घर चाहिए, तो फिर आ जाते हैं कि घर में कौन सी कौन सी कैटेगरीज होती है। तो जो मतलब मोस्ट अफोर्डेबल है, उसकी बात कर लेते हैं, जो होती है कि रो हाउसेस, मतलब germany में उसको बोलेंगे राइन हाउस। अब उसमें भी तीन कैटेगरी होती हैं। एक हो गया जो जैसे रो हाउसेस मतलब ना लाइन से बहुत सारे घर बने होते हैं और उनकी वॉल आपस में शेयर्ड होती हैं। सो जो आप मेरे पीछे देख रहे हो ये ग्रीन और येलो वाला घर, ये है जो रो है उसका एंड हाउस, तो उसको बोल देंगे राइन एंडे हाउस। फिर जैसे बहुत सारे घर होंगे और जो बीच में है तो उनको बोल देंगे राइन मिडल हाउस, मतलब रो मिडल हाउस। और इसी में ना पूरी रो में जैसे बहुत सारे मान लो घर है, दस पंद्रह घर है, तो बीच में कुछ कुछ घरों के बीच में ना पैचेस दे देंगे और कॉर्नर हाउस बन जाएगा, मतलब उसकी एक साइड किसी से शेयर नहीं है वॉल, और उसको बोल देंगे राइन एके हाउस। और अगर इनके एरियाज़ की बात करो तो ये डिपेंड करता है, कई की बार दो फ्लोर के होते हैं, कई की बार तीन फ्लोर के होते हैं। तो इनका एरिया रेंज करेगा हंड्रेड से लेकर टू हंड्रेड स्क्वायर मीटर तक, कई की बार टू फिफ्टी भी होता है। और जो इनकी प्राइस होती है वो अगेन जैसे तीन लाख में भी मिल जाएगा, बहुत वही बाहर बाहर कहीं जाके लोगे पुरानी बिल्डिंग में, बट यूजुअली फाइव हंड्रेड से लेके सेवन हंड्रेड के तक, मतलब पाँच से सात लाख यूरोस से लेके ऑफकोर्स वन मिलियन टू मिलियन तक भी जा सकते हैं। हमने भी पिछले साल, हाँ I think पिछले साल हमने देखे थे कुछ घर, तो आप हमारे वो वीडियोस भी देख सकते हो। हमने काफ़ी अच्छे से उसमें जैसे ये सब घरों के टूर्स वगैरह करवाए हैं। तो जो हम घर ले रहे थे वो भी अगेन सेवन फिफ्टी कुछ का था। एंड इनका जैसे अगर रेंट की बात करूँ कि आपको ख़रीदना नहीं है लेकिन सिर्फ रेंट पे आपको घर में रहना है, तो अगेन रेंट वेरी करेगा इलेवन हंड्रेड यूरोस से लेके two thousand euros and then three thousand five hundred से लेके फोर थाउजेंड यूरोस तक भी जा सकता है। फिर एक कैटेगरी और होती है जो होती है सिंगल फ्लोर हाउसेस। जैसे हमारे इंडिया में तो अगर बंगलो हम किसको बोलते हैं, बड़े बड़े घर होते हैं उनको। germany में थोड़ा सा उल्टा है, germany में अगर एक फ्लोर का घर है तो उसको बोलते हैं बुंगलो, जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हो। और इसकी प्राइस वगैरह और जो एरिया वगैरह होता है वो भी रॉ हाउसेस के ऑलमोस्ट सिमिलर ही होता है। अब जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं इसको आपको देख के लग रहा होगा कि बड़ा ही प्यारा सा और सुंदर सा घर है, लेकिन ये एक घर नहीं है, ये एक्चुअली दो घर हैं। और germany में इसको बोला जाता है ज़्वाई फैमिलियन हाउस या फिर डोपल हाउस। तो इसमें क्या रहता है ना, एक साइड से आपकी घर की दीवार दूसरे वाले घर से शेयर होती है और एक साइड फिर आपका कॉर्नर बनता है, और ये दो ही जैसे घर होते हैं। तो इनका जैसे ना थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस होती है जो रॉ हाउसेस वगैरह होते हैं उससे एरिया ऑलमोस्ट सिमिलर हो सकता है, बट प्राइस थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। जैसे इनकी अगर प्राइस की बताऊँ तो 500 से लेके और ऑलमोस्ट टू मिलियन तक जा सकती है। और इनका रेंट भी ऑफकोर्स फिर थोड़ा ज़्यादा होगा, जैसे ट्वेल्व हंड्रेड यूरोस से लेके फोर थाउजेंड यूरोस तक जा सकता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वाला जो घर है वो थोड़ा सा यही स्लांटेड रूफ वाला है और उसके साइड में है वो फ्लैट रूफ वाला है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया germany में जो पहले घर बनते थे वो स्लांटेड रूफ के होते थे, और इन दिनों में जैसे जो भी बिल्डिंग्स बन रही हैं या single family house, row house वगैरह बन रहे हैं, वो मोस्टली अब जैसे फ्लैट रूफ के काफ़ी लोग बनाने लगे हैं। जैसे ये जो आप मेरे पीछे बिल्डिंग देख रहे हो ये ऑफकोर्स अपार्टमेंट बिल्डिंग ही है, बट ये काफ़ी ज़्यादा पुरानी है, आपको देख के ही पता लग रहा होगा, डार्क वाली भी है।
तो इनमें डेफिनेटली रेंट और बाइंग प्राइस कम होती है। जैसे हम लोग भी जब घर वगैरह देख रहे थे तो हम फ्रैंकफर्ट में और फ्रैंकफर्ट के आसपास के एरिया में देख रहे थे, तो जब हम पुराने फ्लैट्स देख रहे थे तो उनकी प्राइस जैसे 80 टू 90 स्क्वायर मीटर घर की 300 के तक आराम से मिल जा रही थी। लेकिन वही अगर आप न्यूली कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग में अगर देखने जाओ तो आराम से वही सेम साइज़ के घर की प्राइस 500 के तक जा रही थी, तो ऑलमोस्ट 2 लाख यूरो तक का फ़र्क था। और जैसे कि आप देख रहे हो इन घरों की प्राइजेस कितनी ज़्यादा है, क्योंकि germany में ना गुड्स और सर्विसेज दोनों ही एक्सपेंसिव हैं। तो जो इन घरों में चीज़ें यूज़ की जाती है बेसिकली वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं, और फिर जो उनका इंस्टॉलेशन होता है वो भी अगेन बहुत एक्सपेंसिव होता है, क्योंकि जो काम करने वाले बंदा आएगा उसकी फ़ीस बहुत होती है। तो इसलिए यहाँ पे ना, जैसे आपको पता ही होगा germany में बहुत सारी इंश्योरेंसेज लेने का कल्चर है, हर चीज़ की यहाँ पे इंश्योरेंस है। तो घर के लिए भी यहाँ पे बहुत सारी इंश्योरेंसेज होती हैं और यूजुअली लोग लेके भी रखते हैं। जैसे एक होती है Liability insurance, तो इनकेस जैसे आप अगर कुछ भी डैमेज कर देते हो तो वो आपको बहुत मनी कॉस्ट कर सकता है, और उसी से बचने के लिए ली जाती है Liability insurance, जिसमें जैसे मान लो आपने एक्सीडेंटली अगर कोई प्रॉपर्टी डैमेज कर दी तो उसका आपको कवर मिल जाता है। बस आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि रेंटल के केस में फिर आपको ये देखना है कि वो रेंटल जो डैमेज है वो इंक्लूडेड है कि नहीं इंश्योरेंस में। और फिर एक होती है Contents insurance, तो वो होती है आपका जो पर्सनल सामान है उसके लिए, जैसे आपका लैपटॉप, आपका ज्वेलरी, जैसे घर में है ना फायर हो गई या फिर रॉबरी हो गई, मान लो आपने पूरा गहरी तहस नहस हो गया, तो उस केस में फिर वो काम आती है। तो वैसे तो इंश्योरेंसेज लेने को बहुत सारी हैं, लेकिन आप ये सारी इंश्योरेंसेज एक ही जगह से ले सकते हो, वो है गेट सेफ। और germany में लैंग्वेज प्रॉब्लम वैसे आपको पता ही है बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये सब चीज़ें अच्छे से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसीलिए गेट सेफ बहुत हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको मिल जाएगा सब कुछ इंग्लिश में। और germany को अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है डिजिटली भी कोप अप करने की, लेकिन get safe again full digital है, तो आपको ना सारी की सारी जो भी सर्विसेज हैं, आपके कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, आपके क्लेम्स हैं, कस्टमर सपोर्ट है, सब आपका ऐप से ही मैनेज हो जाएगा। और अगर ज़रूरत लगी और आपको कस्टमर सपोर्ट में किसी से बात करनी हो तो वो भी पॉसिबल है। और यहाँ पे आपको पूरी फ्लेक्सिबिलिटी भी मिलेगी, क्योंकि आप यहाँ पे इंश्योरेंस को अपने अकॉर्डिंग भी टेलर कर सकते हो। जैसे मान लो आपको अगर एडिशनली ग्लास डैमेज के लिए भी लेना है एड ऑन, तो वो भी आप ले सकते हो। इन केस जैसे आपने अगर अपने विंडो का ग्लास तोड़ दिया, उसके लिए आपको अलग से लेना पड़ेगा। और जैसे germany में ना बहुत ज़्यादा पेपर वर्क है, लेकिन गेट सेफ के साथ में आपको उतना ज़्यादा पेपर वर्क भी नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अगेन सब कुछ डिजिटल है, तो आप ऐप पे ही सब कुछ कर सकते हो। सो बेसिकली आपकी काफ़ी सारी germany की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन है गेट सेफ पे। और आप चाहो तो अभी उनके साथ में आप FREE consultation ले सकते हो। तो उनकी वेबसाइट का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, do check it out. और अब बात करते हैं आइन फैमिली हाउस, मतलब सिंगल फैमिली होम्स, जिनको डिटैच्ड हाउस भी बोलते हैं, मतलब उनकी कोई भी पड़ोसी के साथ में घर की वॉल शेयर्ड नहीं होती है, जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हो। इन घरों की अगर साइज़ की बात की जाए तो वो हो सकती है 120 स्क्वायर मीटर से लेके 300 स्क्वायर मीटर तक। और अगर प्राइस की बात करूँ, सुन के आपके होश फाख्ता हो जाएंगे। तो अगेन लोअर रेंज की अगर बात करूँ तो तीन लाख यूरो तक हो सकती है, मतलब ढाई करोड़ रुपए के आसपास। और सात लाख यूरो तक में आपको जैसे नए बने हुए अच्छी कॉलोनी में डिसेंट साइज़ के घर मिल जाते हैं one forty, one fifty square metre तक। उनकी जैसे मान लो आप indian रुपीज़ में प्राइस हो गई छः सात करोड़ रुपए। और अगर अपर लिमिट की बात की जाए, जैसे आप मेरे पीछे ये घर देख रहे हो या फिर और भी, तो उनकी प्राइसेस हो सकती है एक दो मिलियन से लेके लिटरली दस दस मिलियन तक, मतलब सौ करोड़ तक भी हो सकती है। जैसे अगर ये मेरे पीछे आप घर देख रहे हो, इसकी मैं बात करूँ तो ये आराम से पाँच मिलियन का होगा, मतलब पैंतालीस करोड़ रुपए। आप इनके पास में देख लो लाइक कितनी सारी गाड़ियाँ हैं, और मतलब पांच गाड़ियाँ I think मुझे दिख रही हैं, बी एम डब्ल्यू, मर्सिडीज़, वॉल्वो, अंदर एक पोर्शे भी है, पता नहीं क्या काम करते हैं। और अगर इन घर के जैसे रेंट्स की बात की जाए तो अगेन बारह सौ यूरो से लेके और पाँच हज़ार यूरो तक इनके रेंट हो सकते हैं, मतलब एक लाख रुपए से लेके चार साढ़े चार लाख रुपए महीना। फिर जिनको जीनी है बहुत ही लैविश ज़िंदगी और या फिर you know बहुत सारे रूम्स, बड़ा घर, पूल वूल सब हो अगर अंदर, तो फिर होते हैं विला। जैसे आप मेरे पीछे देख सकते हो ये एक टाइप ऑफ विला है, काफ़ी मैसिव घर है ये। तो इनका अगेन लिविंग एरिया होता है टू हंड्रेड से लेके four hundred, five hundred square metre तक, और इनकी प्राइजेस बहुत ज़्यादा होती हैं, लाइक लिटरली मैंने देखा, और इनकी प्राइजेस टेन मिलियन से लेके ट्वेंटी मिलियन तक भी जाती हैं, तो नब्बे करोड़ से लेके दो सौ करोड़ तक के घर। और जैसे मान लो आपका घर है और वहाँ पे कोई गार्डन आपको नहीं मिला हुआ है, यूजुअली जैसे अगर आप फ्लैट्स वगैरह में रहते हो तो आपका प्राइवेट गार्डन नहीं होता है और आपको गार्डनिंग का शौक़ है, तो जैसे germany में ना यहाँ पे आप एक लैंड ले सकते हो और आप फिर उसमें अपना गार्डन बना सकते हो। जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हो, छोटे से आपने यहाँ पे जैसे रूम बना लिया एंड पूरा लोगों ने अपनी गार्डनिंग वगैरह करी हुई है, तो इसमें आप कुछ भी अगर सब्ज़ी वगैरह, फूल वगैरह जो भी आपको उगाना है वो आप उगा सकते हो। समर में स्पेशली जैसे लोग यहाँ पे बहुत आके और चिल करके जाते हैं, बारबेक्यू वगैरह करके जाते हैं। बाकी इनमें नाइट स्टे करना अलाउड नहीं है जहाँ तक मुझे पता है, और आप इनको फार्म हाउस तो बिल्कुल नहीं बोल सकते, लेकिन जैसे कि आप देख सकते हो इनको germany में गार्डन हाउस बोला जाता है। ये वाला गार्डन हाउस देखो, इसको कितना क्यूटली डेकोरेट किया है इन्होंने, कितने क्यूट क्यूट सी ये चीज़ें रखी हैं, बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो देखना अच्छा लगा हो, आपको germany के अलग-अलग टाइप के घर और उनके प्राइजेस जानना अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ अपने आगे के वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.